एक एन्ड डेटा एंडोई 13 के अंदर रहते हुए मैं कैसे फाइल को पीस्ट कर पा रहा हूं कैसे कोई भी फाइल को मैं आशे डिलिट कर पा रहा हूं रगा पूरा इसी वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं अब इस वीडियो में प्रोवाइड कर रहा हूं जी टीए 6 ग्राफिक्समोंटर जो कि 2024 के लिए होने वाला है यह अब उने ग्राफिक्स सिंध मभलत यह सबinen पनीद हरा है और आपको मिलेंगे कुछ रिफ्ञेक्शन जो की गीम को बनायेगा पूरा पूरा पोस्ट डाला था कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहिए तो मैजुरिटी ओफ लोगों ने जीटी जीटी सिक्स यानि कि एक रिमास्टर करके मौट पैक में डाला था उस पर ज्यादा वोट आये थे एंड दैन आइट वोगी मुझे 2024 के लिए जीटी सिक्सक् वाला हूं किया क्या पूरा इसी वीडियो के लिए बताने वाला हूं एक मौस्ट इंपोर्टन चीज होगे कि इंस्ट्रॉलेशन के टाइम पर आपको चीजे पर पोकस करना है अगर गेम आपका कड़ता है तो उसको कैसे फिक्स करना है जोड़ी जे गेम खेलने के बाद मे आने वाली है, so if you are new to this channel, I hope that if you are new to this channel, अगर आपने सर्च किया है, this video के बारे में, चल दिस जाके subscribe and bell notification को, for the future notifications, and let's go to the installation quickly, description में, दो फाइल मिलेगी, APK and data, first, you have to extract the APK, and आपको extract करना है, data file को, हम दोनों को एक साथ में extract कर देते है, फिर क्या steps होने वाले, वो सब चीजे में बताने वालों, watch this video carefully, after getting both the folders, APK पर जाएंगे, जो भी आपका Android version रहेगा, उसके according APK को या पर हम इंस्टॉल करेंगे, और मैंने इंस्टॉल कर रहा है, इसलिए अप्डेट का option आ रहा है, मैं इसको अप्डेट कर देता हूँ, उसके बाद में done करेंगे, back जाएंगे, and back ज आपको आ करके paste करना है, अब ये apply to all files बोल रहा है, क्योंकि मैंने और यहाप पर already files को paste करा हूँ है, but मैं इसको again replace कर देता हूँ, और ये replace हो जाएगा, कुछ error बोल रहा है, maybe ये मैंने already डाल रखी, इसलिए मिर को बोल रहा है, ठीक है, और एक चीज, Android 13 के अंदर रहते हु करती है, copy and paste की, उससे आप fix कर सकते हो, और वो वीडियो आपको i button पे मिल जाएगी, या आपको description में मिल जाएगी, आप चैनल पे जाकर के उस वीडियो को browse कर सकते हो, literally बहुत जादा important application है, जो मैंने उस वीडियो में बताई है, और एक application को download, इस problem को solve कर सकते हो, ठीक है, त आपको यापे cards मिलने वाली है, cards के अलावा, यापे आपको textures मिल जाएगे, एकदम realistic वाले road textures, जो की आपकी game को GTA 6 बनाएगे, और जब आप raining वाले season में आओगे, जहाँ बहुत बालिश आ रही होगी, और वहाँ पे जब आप road का पूरा view देखोगे, तो वो बिलकुल यार amazing, अच्छे graphics की तरह आपको look provide करने वाला है, और graphics अच्छे होने के साथ में, आपको GTA 6 का character है, वो भी देखने के लिए मिल जाएगा, उसके अलावा, आपको यहाँ पे sports cards तो देखने के लिए मिल ही रही है, बट साथ ही साथ में, आपको skybox भी देखने के लिए मिलने वाला है, skybox भी normal नहीं है, skybox जो है, बहुत अच्छी quality का use किया गया है, और इसके अलावा, यहाँ पे आपको GTA 6 के vibe तो आनी ही वाली है, क्यूंकि जब आप रात को अंधेरे में street पर चलोगे, तो वहाँ पे आपको game का view है, वो दिखने वाला है, amazing, ठीक है, यह बहुत अच्छी feel करने वाले है, अगर आप gameplay record करते हो अपने, तो उस चीज में आप ऐसे game mode pack के साथ में record कर सकते हो, I hope कि यह particular video, छोटी सी video आपको अच्छी लगी होगी, like करके subscribe कर देना चैनल को, क्योंकि मैं इस तरीकी की video in future भी लाने वाला हूँ, और इसके अलावा, हम GTA Netflix पे भी shift हो पे जाकर के आप देख सकते हो, अगर आप इंट्रेस्टेड हो, Netflix related videos देखना, यानि कि जो GTA Netflix versions है, GTA San Andreas Netflix, GTA Vice City Netflix, आप जाकर के देख सकते हो, जाकर देखिए, अगर अच्छे लगे, आप चैनल को subscribe ज़रूर करिए, और भी videos future में आने वाली है, thank you so much for now, and I'm Jinesh, Sony signing out. झाल